ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितंश्च। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. कल हमने डिस्कस किया था भगवान राम भारद्वाज ऋषि के आश्रम में पहुंच चुके थे और भारद्वाज मुनि ने उनको चित्रकूट जाने के लिए बोला था। तो उस रात में फिर अयोध्या में जब महाराज Dashrath को पता चलता है भगवान राम के जाने के बारे में, धीरे धीरे उनकी स्थिति और ज़्यादा, उनका स्वास्थ्य और ज़्यादा ख़राब होने लगता है। और जब भगवान राम गंगा से आगे जाते हैं, आगे चलते जाते हैं, गुह के गुप्तचर देखने जाते हैं और गुप्तचर आने के बाद फिर बताते हैं, गुह के, फिर गुह बताते हैं कि अभी कोई आशा नहीं है, तीनों लोग बहुत आगे जा चुके हैं, अभी वो वापस नहीं आएंगे। समय के साथ साथ उनका डिटर्मिनेशन, उनकी दृढ़ प्रतिज्ञता बढ़ती जाएगी। हमने जंगल में जाते जाते उनको बहुत कष्ट महसूस करते हुए देखा है, परंतु उनके पास कोई ऐसी सिद्धि है जिसके द्वारा उनको कभी कष्ट महसूस नहीं होता। हमें देख के दर्द होता था कि ये लोग कितना दुख उठा रहे हैं, परंतु राम लक्ष्मण को इस प्रकार से कुछ महसूस नहीं होता था। इवन सीता जो इतनी ज़्यादा कोमल हैं, उनको भी कोई दर्द महसूस नहीं हुआ, उन्होंने कोई कंप्लेंट नहीं की। और भारद्वाज मुनि के आश्रम में कुछ देर रुकने के बाद वो लोग चित्रकूट की तरफ जा चुके हैं। अभी तो अभी तक वो चित्रकूट पहुंचने वाले होंगे। इस प्रकार से उनके गुप्तचर ने बताया, गुह के गुप्तचर ने। और गुह ये सुन के उनकी आंखों से आंसू आ गए, रोने लगे और सुमंत्र भी रोते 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 दूर जाने लगे। और फिर धीरे धीरे सुमंत्र को समझ में आया कि अभी राम वापस आने वाले नहीं हैं, अभी वो कभी वापस नहीं आएंगे, चौदह साल के बाद ही वापस आएंगे। तो श्रृंगवेरपुर अयोध्या के बीच का जो रास्ता था वो सुमंत ने रोते रोते सपने में पार किया। और जब सुमंत सिटी के अंदर आए अपने खाली रथ के साथ, तो उन्होंने देखा कि पूरी सिटी एक मरुस्थल के समान हो चुकी है। कभी भी उन्होंने इस सिटी में इतनी शांति नहीं देखी थी। जब भी वो इस सिटी के अंदर आते थे राजा के साथ, अपने रथ के साथ, तो उन्होंने देखा था कि कितना बड़ा स्वागत होता था, सभी लोग इतने खुश रहते थे। और आज अयोध्या सिटी को देख के सुमंत को बहुत अजीब लग रहा था। सुमंत से ज़्यादा घोड़े जो थे, घोड़े और ज़्यादा आश्चर्यचकित थे देख के। सुमन, घोड़ों ने एक्चुअली अयोध्या को पहचानने से ही मना कर दिया था, समझ ही नहीं पा रहा था कि अयोध्या सिटी है कि क्या है। और जब लोगों ने देखा सुमंत का रथ आ रहा है तो कुछ लोग आशा से भागते हुए गए कि हो सकता है कि सुमंत उनको वापस लेके आ गए हों। परंतु जब उन्होंने रथ को खाली देखा तो सभी का हृदय टूट गया और फिर सभी वापस अपनी अपनी जगह पे चले गए। उनको पता चल गया कि अभी हमारा, हमारे जीवन से रस चला गया है, अभी ये जीवन यूजलेस हो चुका है। जब भगवान राम अयोध्या में थे तो अयोध्या अयोध्या के नागरिक कछुए के समान थे और उनको विश्वास था कि भगवान राम की उपस्थिति उनके लिए प्रोटेक्टिव सेल का काम करेगी, जैसे कछुए के ऊपर वो होती है सेल उसकी रक्षा करने के लिए। परंतु भगवान राम अभी चले गए तो उनको ऐसा लग रहा है जैसे कि वो उनकी रक्षा करने वाला कोई नहीं है। अभी वो बहुत कभी भी उनके साथ कुछ भी अनर्थ हो सकता है। इस प्रकार से सभी सभी नागरिक जो थे बहुत दुखी थे। और सुमंत सोच रहे थे सबके हृदय में ये दुख, हर हृदय इस दुख से परेशान था। और सारे महल, अयोध्या के जितने महल थे सारे महल भी पूरे शांत थे, सुनसान थे। सभी केवल ये देख रहे थे कि कौशल्या किस प्रकार से दुखी हैं और कैकेयी कितनी ज़्यादा डेंजरस हैं। वशिष्ठ ने सुमंत का मन समझ लिया और समझ गए कि राम वापस नहीं आए हैं। और वशिष्ठ जो थे वो महल को छोड़ के अपने आश्रम में चले गए, क्योंकि वशिष्ठ सोचा कि अभी इस पूरे रोने, सभी लोग रोएंगे और विलाप करेंगे, उसको देखने का कोई पॉइंट नहीं है, इसलिए वशिष्ठ वहाँ से बाहर चले गए। वो पूरे इक्ष्वाकु वंश के सामने स्वयं को भी इस प्रकार से दुख में या रोते हुए नहीं देख नहीं देखना चाहते थे। और उन्होंने सोचा कि अकेले में जाके रोना ज़्यादा अच्छा है, इसलिए वशिष्ठ अपने अपनी कुटिया में चले गए। और सुमंत जब राजा के सामने आते हैं तो राजा के सामने सिर झुका के खड़े होते हैं। राजा उनसे पूछते हैं कि राम वापस आए कि नहीं। सुमंत उनको पूरी सारी चीज़ें बताते हैं, हर डिटेल को बताते हैं। और वो बताते हैं कि भगवान राम, सीता और लक्ष्मण जंगल में गए गंगा के दूसरी तरफ, तो ये घोड़े वापस आने के लिए तैयार नहीं थे। लगातार ये घोड़े रो रहे थे, वो वापस उसी दिशा में देख रहे थे जहाँ पे सीता, राम और लक्ष्मण गए थे। जब मैं वापस लौट रहा था तो मैंने देखा कि केवल घोड़े ही नहीं, नेचर नेचर भी इस तरह से ही कार्य कर रहा था। सारे वृक्ष इतने ज़्यादा निराश थे कि वो ज़मीन तक झुके हुए थे। जो फूल थे, फूल भी अपने आप को सुखा चुके थे, अपना जीवन ख़त्म कर चुके थे। और सारे सारे पशु भी बहुत, पशुओं को कोई भूख नहीं लगी थी, कोई चिड़िया गा, कुछ गा नहीं रही थी, सभी दुखी थे। जिस प्रकार से सुमंत्र ने जब इस प्रकार से बोला कि चिड़ियों ने भी गाना बंद कर दिया, तो दशरथ ने बहुत ज़ोर से रोना प्रारंभ किया।
Dashrath ने बोला कि अभी मैं महसूस करता हूँ राजा ययाति को कितना दर्द हुआ होगा जब वो अपने खुद की मूर्खता के कारण स्वर्ग से नीचे गिर रहे थे। राजा ययाति का हमने कल कल या परसों डिस्कस किया था कि राजा ययाति ने बहुत पुण्य के कार्य किए थे, स्वर्ग में गए थे वो। परंतु जब वो स्वर्ग में गए तो इंद्र ने उनसे पूछा कि आपने क्या क्या बड़े बड़े कार्य किए हैं, तो राजा ययाति ने अपने महान कार्यों को बताना चालू किया। ऐसा बताते बताते उनका उनके जो पुण्य पुण्य था वो सब खत्म हो गया और फिर से वो धरती पे आ गए। तो दशरथ बता रहे हैं कितना पेन हुआ होगा, वो पेन अभी मैं फील कर रहा हूँ। उन्होंने सुमंत को गले से लगाया इस तरह से जैसे कोई डूबता हुआ व्यक्ति कोई लकड़ी अगर उसके पास में दिखती है तो उसको पकड़ता है, इस प्रकार से उन्होंने सुमंत को गले से लगाया। दशरथ इतने ज़्यादा डिस्टर्ब थे। एक्चुअली ययाति के केस से पता चलता है कि खुद की प्रसन्न खुद की प्रशंसा करना कितना डेंजरस है। अगर हम खुद की हमेशा प्रशंसा करते हैं तो हम अपने पुण्य कर्मों को गंवा देते हैं, इसलिए बुद्धिमान लोग खुद की प्रशंसा नहीं करते हैं। अभी दशरथ इतने ज़्यादा डिस्टर्ब थे कि वो कुछ अलग वस्तुएं बोलने लगे। उनको उनका मेंटल बैलेंस ऐसा लगता था कि लॉस्ट हो गया था। और दशरथ चल अभी खड़े होने में भी मुश्किल हो रहा था, पूरी शरीर हिलने लगा और गिर गए वो। कौशल्या और सुमित्रा ने उनको जस्ट गिरते हुए बचाया। सुमित्रा ने बोला कि हे राजा, आपका मन केवल तभी संतुष्ट हो सकता है जब आप समझ जाएंगे कि भगवान राम को अयोध्या जंगल में उनके साथ क्या हो रहा है। अभी तो कैकेयी हमारे साथ नहीं है, तो आपको अभी हमसे बोलने के पहले कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है। अभी बताइए आप, आपके हृदय में क्या है, अपने डाउट को सुमंत के साथ क्लियर करिए। तो जब सुमित्रा ने इस प्रकार से बोला तो दशरथ ने सुमंत से पूछा कि क्या मेरे पुत्र जंगल के इस जीवन को संभल समझ पाएंगे या रह पाएंगे? क्या सीता को ऐसा तो नहीं दुख हो रहा है कि उसने जो डिसीजन लिया वो डिसीजन गलत था? मुझे एग्जैक्टली बताओ कि उनके मन में क्या क्या चल रहा है। तब सुमंत ने बताना चालू किया कि एक क्षण के लिए भी भगवान राम अपने धर्म के रास्ते से डिविएट नहीं हुए, और इस जब तक मैंने उनको देखा तो इतने सारे दुख को सहने के बाद भी भगवान राम एकदम खुश थे धर्म के पालन करने के लिए। जब दशरथ दशरथ ने इस प्रकार से सुना तो वो एकदम उनकी आंखों से आंसू आने लगे। वो बहुत दुखी थे, परंतु उनको अपने पुत्र के ऊपर बहुत गर्व हो रहा था और ये भी उनको ऐसा लग रहा था कि उनके पुत्र ने कम से कम उनके ऊपर उनको ब्लेम नहीं किया कि मेरे पिता ने मेरे साथ ऐसा किया, और उनका पुत्र समझे कि उनके पिता के साथ क्या मिस्टेक, उनके पिता के साथ क्या कठिनाई चल रही थी। सुमंत ने उसके बाद बोला कि राजकुमार राम ने केवल ये आशा की है कि आप उसकी माँ कौशल्या के प्रति दया भाव रखें, और सीत भगवान राम ने ये भी रिक्वेस्ट की है उनकी माँ से कि अगले चौदह साल तक अपना अटेंशन, अपना ध्यान इस चीज़ से हटाइए जो आपके साथ गलत हुआ, और आध्यात्मिक वस्तुओं में अपना ध्यान लगाइए।
उन्होंने अपनी माँ से रिक्वेस्ट की है कि मंदिर में भगवान के विग्रह की सेवा करें और आप, आपकी सेवा करें, अपने पित, अपने पति की सेवा करें और अपने पति की सेवा वो तभी अच्छे से कर पाएंगी जब वो उन सभी वस्तुओं से प्रेम करेंगी, उन सभी व्यक्तियों से प्रेम करेंगी जिससे उनके पति प्रेम करते हैं। इसलिए उनको दूसरी रानियों के साथ खराब व्यवहार नहीं करना चाहिए और कैकेयी के साथ कोई भी लड़ाई से बचना चाहिए। और राम ने ये भी बताया है अपनी माँ को कि भरत जो कि अगले राजा हैं उनको इस प्रकार से ट्रीट करना चाहिए जिससे जैसे कि किसी राजा को ट्रीट किया जाता है। और भगवान राम ने मुझे भरत को दो वस्तुएं बोलने के लिए बोला है कि कि भगवान राजा दशरथ के जो भी निर्देश हैं उनको पूरी तरह से पालन करना और कौशल्या माँ को उसी तरह से प्रेम करना जैसे कैकेयी से भरत प्रेम करते हैं। कुछ देर रुकने के बाद फिर सुमंत्र ने बोला कि मैं लक्ष्मण की लक्ष्मण के विचारों को मैं बोलना नहीं चाहता, परंतु मुझे बोलना होगा। लक्ष्मण तो बहुत गुस्से में थे, वो राजा दशरथ को माफ़ करना नहीं चाहते थे। उनको लगा था कि उन्होंने सबसे बड़ी गलती की कि कैकेयी के इस षड्यंत्र को होने दिया। अगर लक्ष्मण चाह लक्ष्मण की इच्छा थी कि वो इस षड्यंत्र को रोक दें। लक्ष्मण ने मुझसे बोला कि जिस दिन दशरथ ने भगवान राम से अपने संबंध को तोड़ा, उसी दिन उन्होंने दशरथ से भी अपने संबंध को तोड़ दिया। लक्ष्मण राम से इतना प्रेम करते थे। तो सुमित्रा और कौशल्या ने जब इस प्रकार के इमोशनल वस्तुएं सुनी तो दोनों बहुत रोने लगी। कौशल्या एकाएक बोलने लगी कि मुझे भी मेरे बेटे के साथ जंगल ले चलो, मुझे यहाँ रहने की आवश्यकता नहीं है। मैं मैं यहाँ रह के क्या करूँगी जब मुझे ये पता है कि मेरे मेरे बेटे के साथ इतना दुख, मेरा बेटा इतना दुख उठा रहा है। जब भगवान राम मेरी परमिशन मांगने के लिए आए थे, जब मेरा बेटा राम मेरी परमिशन मांगने के लिए आया था जाने के पहले, उस समय तो मैं राम को नहीं रोक सकी, परंतु मुझे पता था कि राम जंगल जाने के बाद मेरा जीवन ख़त्म हो जाएगा, तो अभी मैं राम के साथ जाना चाहती हूँ, एटलीस्ट अपने जीवन के अंतिम दिन मैं राम के साथ बिताना चाहती हूँ। अभी मैं राम को देख देखने के बिना दे, नहीं देख पाने के कारण मैं अभी अंधी हो चुकी हूँ दुख के कारण, अभी मैं राम को नहीं देख पा रही हूँ। एटलीस्ट राम जो है वो तो योद्धा हैं और विश्वामित्र मुनि ने उनको सिखाया भी है जंगल में किस प्रकार से रहना है, परंतु सीता जो है वो तो एक एक बहुत फूल के समान कोमल है, उसने कभी भी अपने जीवन में इतनी कठिनाइयों को नहीं देखा है। मैंने हमेशा ये श्योर किया कि सीता को कभी धरती पे भी कदम नहीं रखना पड़े। सीता हमेशा बेड पे और सॉफ्ट जगह पे बैठती थी, कभी भी मैंने उसको कुछ मीनियल टास्क करने के लिए नहीं दिया। वो कैसे अभी जंगल के जीवन, जंगल में जो इतना कठिन जीवन है उसको कैसे सीता बिताएंगी। और आगे वो तुलना करती हैं कि स्त्री जो चकोरा चकोरा बर्ड होती है, चकोरा एक पक्षी होता है जो कि हमेशा चंद्रमा के किरणों को देख के शांति प्रदान करता है, परंतु कौशल्या बता रही हैं कि सीता उस चकोर बर्ड के समान है, वो कैसे सूर्य की गर्म रोशनी, सूर्य की हीट को कैसे बर्दाश्त करेंगी। कई बार तो सीता बंदर बंदर की जो पेंटिंग देख के भी डर जाती थी, कैसे वो जंगल के इतने कठोर जीवन को सहन करेंगी। तो मुझे बहुत डर लग रहा है कि मैंने सीता के साथ इत-, इतना अन्याय हुआ कि सीता को जंगल जाना पड़ा। इस प्रकार से कौशल्या को जब इस प्रकार से रोते हुए देखा तो सुमंत्र ने प्रयास किया कौशल्या को सुखी करने का और कौशल्या को बताने का सुमंत ने प्रयास किया कि वो सभी जंगल में खुश हैं। सीता तो जंगल में इस तरह, भगवान राम के संग में इस प्रकार से खुश है जैसे वो कोई खुशी के स्थान में जा रही हो। कौशल्या ने कभी भी सुमंत को इतना कंफ्यूज और इतना फंबलिंग नहीं देखा था, तो वो समझ गई कि सुमंत के मन में राम की अनुपस्थिति से बहुत ज़्यादा दुख है। राम, लक्ष्मण और सीता जंगल में इतने ज़्यादा कष्ट उठा रहे हैं, उसके कारण सुमंत बहुत ज़्यादा दुखी हैं। तो इस गुस्सा में कौशल्या को भी गुस्सा आया और दुख भी हुआ, और उनको पता था कि ये दुख प्राइमरीली दशरथ और कैकेयी के कारण है, तो कुछ समय के लिए उनको थोड़ा सा गुस्सा दशरथ के ऊपर भी आया। गुस्सा मतलब उन्होंने दशरथ को थोड़ा सा स्ट्रांगली बोला कि एक स्त्री जो है वो दो लोगों पे डिपेंड करती है, उसके पति के ऊपर, उसके पुत्र के ऊपर। और मेरे लिए दोनों लोग मुझसे दूर चले गए हैं। मेरे पति मेरे फिजिकली मेरे पास में हैं, परंतु मेंटली बहुत दूर हैं, और मेरा बेटा मेंटली मेरे पास में है, वो फिजिकली बहुत दूर है। तो हे नाथ, आपने मेरे जीवन से इन दोनों सपोर्ट को ले लिया और इस राज्य को भी आपने इतने घनघोर विनाश की तरफ ढकेल दिया, और आपने खुद जो अपना डिसीजन लिया अपने मिनिस्टर से पूछे बिना, उस, उसके कारण आपने इस पूरे राज्य को डिस्ट्रॉय कर किया है। अभी मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करती हूँ कि आपने इन सब चीज़ों को कैसे आसानी से अचीव कर लिया। अभी तो आपको बहुत घमंड होगा, आपको बहुत गर्व होगा कि आप इतने बड़े राजा हैं। इस प्रकार से कौशल्या ने गुस्से से दशरथ को बोला। दशरथ ने कौशल्या से बोला कि मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मैं ऑलरेडी पहले से दुखी हूँ, अपने इस प्रकार के शब्द बोल के मुझे और ज़्यादा दुखी मत करो। मुझे पता है कि मैंने गलती की है, परंतु मुझे माफ़ कर दो।
तो जब कौशल्या ने राजा की इस प्रकार से बात सुनी तो कौशल्या का गुस्सा एकदम ख़त्म ख़त्म दूर हो गया और तुरंत उनको अपनी गलती फील हुई। उन्होंने दशरथ के हाथ अपने सिर के ऊपर रखे, उनसे माफ़ी मांगी कि मुझे माफ़ कर दीजिए हे नाथ, मैंने इतने गलत शब्दों का उपयोग किया, परंतु मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ। इस दुख के कारण और इस इस दुख के कारण कई बार इस प्रकार की बातें मेरे मन से निकल जाती हैं, मेरे मुख से निकल जाती हैं। और इसलिए उन्होंने माफ़ी मांगी। दशरथ ने भी उनको माफ़ कर दिया क्योंकि दोनों दोनों दुखी थे, इसलिए दशरथ ने भी इस बात को ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया और कौशल्या को माफ़ कर दिया। और इस प्रकार से वो रात में रेस्ट करने के लिए गए, पर जब रात में रो रहे, रात में जब रेस्ट कर रहे थे तो आधी रात में दशरथ की नींद खुली और ज़ोर ज़ोर से वो चिल्लाने लगे कि छः दिन निकल चुके हैं राम के यहाँ से जाते हुए, अभी तक मैं ज़िंदा हूँ। इस प्रकार से दशरथ ने बोला कि राम अयोध्या से गए और छः दिन निकल चुके हैं, पर लानत है कि मैं अभी तक ज़िंदा हूँ। और जैसे जैसे समय बढ़ रहा है वैसे वैसे मेरे हृदय का दर्द भी बढ़ता जा रहा है। मैं केवल इसीलिए ज़िंदा हूँ कि शायद मृत्यु भी ऐसी प्रतीक्षा कर रही है कि मेरे हृदय का दर्द सबसे ऊंचा पहुँच, सबसे ऊंची अवस्था तक पहुँच जाए। जो मैंने अपने श्रवण कुमार के माता पिता को जो मैंने दर्द दिया था, उनके उनके बेटे को मार के उनको जितना दर्द हुआ था, शायद उतना नेचर के द्वारा, लॉ ऑफ प्रोविडेंस के द्वारा, कर्म के नियम के द्वारा शायद मुझे भी उतना ही ज़्यादा दर्द मिलेगा, तभी मेरे प्राण शरीर से निकलेंगे। ये कर्म का नियम है। मैंने वो पाप किया था, एक पुत्र को मार दिया था तो उनके माता पिता को इतना दुख हुआ था। वो दुख जब तक मुझे महसूस नहीं होगा तब तक मुझे कर्म का फल नहीं मिलेगा, इसलिए मेरी अभी तक मृत्यु नहीं हो पा रही है। फिर उसके बाद कौशल्या, ये एक्चुअली वास्तविक रीज़न है जिसके कारण मैं अभी कष्ट उठा रहा हूँ, क्योंकि राम जो मुझे अपने जीवन से भी ज़्यादा प्रिय है उसको मैंने कैसे जंगल भेज दिया। क्योंकि अगर किसी का कर्म फल मिलना होता है तो व्यक्ति धनी, जो जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो भी मूर्ख तरीके से कार्य करता है। मैं ये सोचता हूँ कि मैंने कैकेयी की बात नहीं सुनी होती या राम को नहीं निकाला होता तो मैं अभी इस दुख से बच जाता। जैसे उन्होंने राम का नाम लिया तो दशरथ जोर जोर से सांस लेने लगे और राम का नाम लेते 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 दशरथ के प्राण शरीर से निकल गए। जैसे ही कौशल्या को पता चला कि दशरथ की मृत्यु हो चुकी है, दशरथ का प्राण शरीर से निकल चुके हैं, वो जोर से रोने लगी। ऐसा लगा जैसे वज्र का पात हुआ हो और जोर जोर से रोने की आवाज़ आई। सारी की सारी तीन सौ पचास, तीन सौ तिरपन रानियाँ जोर से रोने लगी और वहाँ पे महल में आके विलाप करने लगी।
कौशल्या ने कैकेयी को पूरा ब्लेम किया दशरथ की मृत्यु के लिए। कौशल्या ने बोला कि राजा जो है वो अपनी बीमारी से या किसी अस्त्र शस्त्र से वो नहीं मरे हैं, क्योंकि बीमारी या अस्त्र शस्त्र को इफ़ेक्ट करने के लिए उस व्यक्ति के अंदर जाना पड़ता है, तभी व्यक्ति की मृत्यु होती है। राजा तो एक्चुअली अपने जिसको वो सबसे ज़्यादा प्रेम करते थे उससे सेपरेट होने के कारण उनकी मृत्यु हुई है, उनके पुत्र से दूर जाने से उनकी मृत्यु हो गई है। क्या हमने कभी ऐसी चीज़ को सुना है जिस जो केवल दूर जाके किसी की मृत्यु हो जाती है, इसको पुत्र बोला जाता है। अभी मैं देख सकती हूँ कि कैकेयी के एक षड्यंत्र के कारण राजा पूरा राज्य किस प्रकार से विनाश की तरफ चला गया है। और जैसे ही वशिष्ठ को पता चला कि राजा की मृत्यु हो गई, वशिष्ठ तुरंत आए और अरेंजमेंट करे, क्योंकि उस समय भग-, राजा के अंतिम संस्कार करने के लिए कोई नहीं था। तो वशिष्ठ ने भग-, महाराज दशरथ के शरीर को एक ऑयल, तेल के अंदर स्थित किया और पूरे के पूरे सारे मिनिस्टर, आठ मिनिस्टर और दोनों ऋषि तुरंत इमरजेंसी मीटिंग करके वशिष्ठ से पूछते हैं कि राजा की अनुपस्थिति में राज्य बहुत डिस्टर्ब हो सकता है, इसलिए जल्दी से कुछ ना कुछ करना चाहिए। और पूरी मिनिस्ट्री एक्टिवेट हो जाती है तुरंत भरत के लिए। हाँ, कै-, केकई देश की जो राजधानी है विशाल, वहाँ पे एक लेटर भेज के और पांच लोग, पांच मैसेंजर को भेजा जाता है, सिद्धार्थ, विजय, जयंत, अशोक और नंदन। इन पांच लोगों को भरत को तुरंत बुलाने के लिए भेजा जाता है। और जब तक भरत वापस नहीं आते हैं तब तक सुमंत को इस प्रकार से आदेश दिया जाता है कि वो राज्य के अफेयर्स को संभालें जब तक कोई दूसरे राजा नहीं आते हैं। और सभी ये न्यूज़ जब नागरिकों को पता चली कि राजा की मृत्यु हो चुकी है तो और ज़्यादा शहर में रोना प्रारंभ हो गया और ज़्यादा दुख का समय हो गया। कुछ दिन पहले ऐसा था कि उनको दशरथ और राम के में से किसी को चुनना था कि किसको राजा बनाए, परंतु अभी उन्होंने दशरथ को भी खो दिया है, राम को भी खो दिया है। तो उनको समझ में नहीं आ रहा था कि अयोध्या का जो फ्यूचर है वो किस दिशा में जा रहा है। नेक्स्ट दिन मॉर्निंग राम, भगवान राम, सीता और लक्ष्मण उठते हैं और प्रयागराज से चित्रकूट की तरफ पलायन करते हैं। भारद्वाज मुनि उनके लिए एक रिचुअल करते हैं, बॉइल्ड राइस को ज़मीन में स्कैटर फेंक के एक मंत्र, ध्यान मंत्र के द्वारा उनको आशीर्वाद देते हैं और फिर उनको दिशा निर्देश करते हैं कि किस तरफ उनको जाना है चित्रकूट के लिए। गंगा और यमुना के संगम पे वो बताते हैं कि आप जब जहाँ संगम होता है वहाँ से आप यमुना को फॉलो करिए जो कि पश्चिम दिशा में जाती है, और यमुना को पार करने के बाद उनको एक बहुत बड़ा वृक्ष मिलेगा, बरगद का पेड़। उस वृक्ष का नाम होगा श्याम। उस वृक्ष में बहुत सारी, बहुत बड़ी और बहुत चमकदार ग्रीन मतलब हरी पत्तियां होंगी और सीता माँ को वो आदेश देते हैं कि उस वृक्ष के नीचे प्रार्थना करिएगा।
इसके पीछे क्या कारण है? कुछ आचार्य बताते हैं कि भारद्वाज मुनि ने सीता माँ को क्यों इस तरह से आदेश दिया कि इस श्याम नाम के वृक्ष को वर्शिप करना। क्या ये रिमाइंडर है कि भगवान राम फिर से श्याम के रूप में आएंगे अपने अगले अवतार में और यमुना के किनारे ही निवास करेंगे वृंदावन जगह पे। उन्होंने राम को से उस वृक्ष की पूजा करने के लिए नहीं बोला, सीता को उस वृक्ष की पूजा करने के लिए बोला। और उस वृक्ष से दो मील दूर जाके उनको एक जंगल मिलेगा। उस जंगल में बांस के और बहुत सारे वृक्ष रहेंगे और उस जंगल से आगे जा जाते जाते उनको चित्रकूट पर्वत प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से ऋषि की निर्देशों को मान के तीनों लोग यमुना के किनारे जाते हैं और वेस्टर्न साइड में जाते जाते वो बनियान को, बरगद के वृक्ष को देखते हैं। और लक्ष्मण बहुत जल्दी मेक शिफ्ट रैफ्ट बनाते हैं और सीता और राम को लेके जाते हैं। मगर सीता माँ बहुत खुश होती हैं जब वो देखती हैं लक्ष्मण के सेवा भाव। तो कोई भी भक्त या हमारी डिवाइन मदर खुश होती हैं जब हम वो देखते हैं हमारे भगवान के प्रति सेवा करने का भाव, तो बहुत खुश होती हैं। सीता माँ बहुत स्माइल की जब उन्होंने लक्ष्मण का देखा। लक्ष्मण ने सीता माँ के लिए कि रोज़ एप्पल ट्रीज़ और अलग अलग वृक्ष की ब्रांचों और पत्तों से बहुत सॉफ्ट सीट बनाई थी। छोटा सा राफ्ट था वो, केवल दो लोग उसमें बैठ सकते थे। तो भगवान सीता और राम उसमें बैठे थे और लक्ष्मण उनको राफ्ट को पीछे से पुश कर रहे थे। और भगवान सीता माँ ने प्रार्थना की कि भगवान राम की सेफ्टी हो और वापस जंगल से वो वापस लौटें सुरक्षित। और जब उस वृक्ष के पास तक पहुँचे तो मदर सीता ने उस वृक्ष की पूजा की और सीता माँ की हर प्रार्थना जो थी भगवान की सुरक्षा से संबंधित थी। उन्होंने सारी प्रार्थनाओं भगवान राम के लिए प्रार्थना की। ऐसा लगता था कि सीता माँ की अपनी कोई इच्छा ही नहीं है, भगवान राम की इच्छा उनकी इच्छा है। तो जिस प्रकार से ये दिन दिन ख़त्म हुआ, नाइट हुई और फिर शाम नाइट होने लगी, धीरे धीरे ये जंगल का रास्ता पार करते करते फाइनली माउंटेन के पास वो लोग पहुंचने लगे और चित्रकूट पर्वत का पहला दृश्य उन्होंने देखा और दोनों सभी लोग देख के आश्चर्यचकित हो गए। चित्रकूट के ऊपर उन्होंने चंद्रमा को देखा। चित्रकूट इतना सुंदर स्थान था और उन्होंने चित्रकूट पर्वत के नीचे रात रात में विश्राम किया और उसके बाद अगली तरफ दूसरी तरफ कैकई देश में विशाल जो वहाँ का राजधानी थी, वहाँ पे भरत को उस रात में सपना आता है।
और वो सपना भरत को एकदम झकझोर देता है। वो देखते हैं कि राजा राजा जो थे वो एक बहुत ऊंची घाटी के जस्ट ऊपर खड़े हुए थे और घाटी में गिरने वाले थे। वो देख रहे थे कि राजा बहुत दुखी हैं और कोई भी हेल्पलेस कंडीशन में है या बहुत फियरफुल हैं और राजा एकदम, उनका शरीर एकदम दुखी जैसा लग रहा है। राजा Dashrath को सपने में इस प्रकार से देख रहे हैं भरत। उनके बाल भी बिखरे हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि उनके चेहरे पे कोई रोशनी नहीं है। और मैं उनको बचाने के लिए जा रहा था, परंतु उन्होंने मुझे देखा नहीं या देखना नहीं चाहते थे। जैसे ही मैं वहाँ पे पहुँचा तो उन्होंने नीचे माउंटेन पहाड़ से नीचे घाटी में कूद गए या उनको किसी ने धक्का दे दिया। जब मैंने घाटी में देखा तो मैंने देखा कि राजा जो हैं वो उस मड कीचड़ में डले हुए हैं और राजा बहुत बुरी तरीके से थके हुए हैं। और फिर उसके बाद मैंने देखा कि राजा को, राजा उस पॉन्ड में से निकल के कुछ राइस खाने लगे और कुछ ऑयल पीने लगे, तेल पीने लगे। इतनी ख़राब कंडीशन मैंने सपने में अपने पिता की देखी, मुझे बहुत दुख हुआ। और फिर एकाएक एक, एक राक्षसी आती है वहाँ पे और वो बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसती है। वो राजा को अपने साथ खींच के दक्षिण की दिशा में ले जाती है और वो एक रथ, रथ में बैठी रहती है और वो रथ को गधे खींचते हैं और राजा को वो लाल सैंडलवुड, लाल सिंदूर लगाती है उनके चेहरे पे और फिर उनको रथ में डाल देती है और फिर दक्षिण की दिशा में जाते हैं। इस प्रकार से उनको सपना आया है। और इसी बीच हम देख रहे हैं कि Ayodhya से रथ निकल चुके हैं, बहुत सारे जंगलों को पार करते हुए, गार्डन्स को पार करते हुए, रोडवेज को पार करते हुए, सारे जितने भी मैसेंजर थे, पांच मैसेंजर लगातार भाग रहे हैं। चारों तरफ उनके ब्यूटी है, नेचुरल ब्यूटी है, परंतु ब्यूटी को देखने का समय नहीं है। उनका मन बहुत तेज भाग रहा है और खाने का भी कोई समय नहीं है, सोने का कोई समय नहीं है और नेचर्स कॉल को आंसर करने का भी कोई समय नहीं है। और Ayodhya से कैकेयी का जो सबसे पास का रास्ता था, सबसे शॉर्ट रास्ता था, परंतु बहुत डिफ़िकल्ट रास्ता था वो, वो उन्होंने चुना है क्योंकि वो बहुत जल्दी गिरिब्रजपुर कैकेयी पहुंचना चाहते हैं। और मैसेंजर्स को एग्जैक्टली पता चला था। एक्चुअली इससे पता चलता है ये मैसेंजर्स कितने डेडिकेटेड थे। जब हम किसी वैल्यूएबल दिशा में एम्बिशियस रहते हैं, उस, उस जगह तक पहुंचना चाहते हैं, तो body की जो आवश्यकताएं हैं वो भी कम हो जाती हैं, हम उसको सहन कर लेते हैं आसानी से और हमें दुख भी ज़्यादा फील नहीं होता है क्योंकि हम किसी मिशन के लिए रहते हैं।
तो वशिष्ठ मुनि ने क्लियरली बोला था कि भरत को ये मत बताना कि राजा राजा Dashrath की मृत्यु हो चुकी है, राम का वनवास हो चुका है। भरत के सामने पूरी तरह से प्रसन्न जैसे रहना और उनको बहुत सारी सिल्क गिफ्ट गिफ्ट देना और ऑर्नामेंट्स देना और भरत को बताना कि अयोध्या में उनकी आवश्यकता है। वशिष्ठ ने इस प्रकार से क्लियर इंस्ट्रक्शन दिए थे दिए थे मैसेंजर्स को भरत को बताने के लिए। और इस तरह से भागते भागते वो लोग रात में गिरिब्रजपुर कैकई पहुँच जाते हैं और विश्राम करते हैं कि नेक्स्ट दिन मॉर्निंग में जाके भरत से मिलेंगे। भरत आधी रात में ही उठ जाते हैं, उसके बाद उनको नींद नहीं आती है। और वो बताते हैं कि मुझे जो सपना आया है उसका मतलब है कि या तो मैं मर जाऊंगा, मेरी मृत्यु आने वाली है, या लक्ष्मण की मृत्यु आने वाली है, या हो सकता है हमारे पिता की मृत्यु हो चुकी हो। इस प्रकार से वो भरत पहचान जाते हैं इस सपने को देख के। और इस प्रकार से देख के वो अपनी खिड़की से अयोध्या की दिशा में देखते हैं और उनको पता नहीं रहता कि अयोध्या में क्या हुआ। उनको पता नहीं था कि उनको जो ये खतरनाक सपना आया ये ऑलरेडी अयोध्या में बहुत सारा विनाश लेके आ चुका है। अयोध्या में सब कुछ चीज़ें विनाश हो चुकी हैं। तो इस प्रकार से सपने के द्वारा उनको थोड़ा महसूस हुआ। और जैसे ही सुबह हुई तो उनके पास मैसेज आया कि अयोध्या से कुछ मैसेंजर्स आए हुए हैं। भरत और शत्रुघ्न तुरंत किंग अश्वपति, राजा अश्वपति के महल में जाते हैं, कोर्ट रूम में, राज दरबार में जाके उन मैसेंजर से मिलते हैं। और भरत तो इतने बुद्धिमान थे, जैसे ही उन्होंने देखा कि ये आ, इनको मैसेंजर्स को जैसे ही उन्होंने देखा तो वो समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है अयोध्या में। सारे मैसेज वो समझ गए कि कुछ कुछ तो अयोध्या में ऐसा हुआ है। और मैसेंजर्स बहुत सारा गिफ्ट लेके आए थे, लाखों करोड़ों का गिफ्ट लेके आए थे, परंतु भरत भरत समझ गए थे कि हाईएस्ट रॉयल अथॉरिटी ने उनको भेजा है। मैसेंजर के पोस्चर देख के, मैसेंजर की आंखों आंखों का जो भाव था, दुखी भाव था, और उन्होंने अर्जेंट मैसेज जो भेजा भरत के आने के लिए, वो मैसेज देख के भरत समझ गए कि कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ है अयोध्या में जो कि यहाँ नहीं बताया जा सकता है। तब भी भरत ने प्रश्न किया अपने भय को प्रूफ करने के लिए कि मेरे पिता ठीक हैं क्या, राम लक्ष्मण ठीक हैं क्या, कौशल्या कौशल्या ठीक हैं कि नहीं, कौशल्या का कौशल्या स्वस्थ हैं कि नहीं, धर्मदर्शिनी सुमित्रा माँ ठीक हैं कि नहीं, और आत्मकाम मेरी मेरी माँ ठीक हैं कि नहीं और उन्होंने क्या बताया, मेरे लिए क्या आदेश दिया है। पर मैसेंजर ने तुरंत बोला कि सब कुछ ठीक है, वो कैसे, वो तो ठीक रहेंगे ही, क्योंकि हमेशा अयोध्या में तो लक्ष्मी देवी का निवास रहता है। हम आपको केवल रिक्वेस्ट करते हैं कि जितना जल्दी हो सके हमारे साथ अयोध्या चलिए और राजा वशिष्ठ आपको तुरंत आवश्यक कार्य के लिए बुलाना चाहते हैं। भरत को समझ में आ गया कि ये जो लोग हैं ये कभी भी वास्तविक वस्तु नहीं बताएंगे मुझे, वास्तविक चीज़ मुझे तभी पता चलेगी जब मैं अयोध्या जाऊंगा। और उनको अयोध्या जाने के लिए बहुत जल्दी तैयार होने लगे। भरत ने अपने दादाजी से रिक्वेस्ट किया उनको अयोध्या भेजने के लिए, और उनके दादाजी ने उनसे बोला कि कैकेयी बहुत सौभाग्यशाली है कि उसको तुम्हारे जैसा पुत्र मिला है। भरत के साथ साथ राजा अश्वपति ने करीब 2000 गोल्ड कॉइन, 1600 घोड़े, बहुत सारे हाथी और बहुत सारा धन बहुत सारे लोगों को साथ में भेजा। परंतु भरत का भरत का दिमाग अभी उस धन में या किसी गिफ्ट में नहीं था। वो लगातार सोच रहे थे कि अयोध्या में ऐसा क्या हुआ है। तुरंत वो चलना चालू किए। तो कैकेयी से उनको अयोध्या पहुंचने में आठ दिन लगे। मैसेंजर्स के लिए रिटर्न लंबा था, क्योंकि पहले जब वो आए थे तो चार दिन में पहुंच गए थे। पहले वो भागते हुए आए थे न्यूज़ देने के लिए, परंतु इस बार इस बार उनके पास बहुत सारा सामान भी था, गिफ्ट भी थे, तो इसलिए उतना जल्दी नहीं जाया जा सकता था। तो आठ दिन में अयोध्या पहुँचे। भरत वास्तविकता में जल्दी पहुंचना चाहते थे ग्रुप से छोड़ के, परंतु बहुत सारा सामान था और राज्य में बहुत सारे दूसरे राजाओं का राज्य भी आने वाला था। तो भरत ने सेफ्टी के लिए उनसे दूर, उनसे अकेले जाने का नहीं सोचा। सातवें दिन जब वो पहुंच गए कौशल राज्य की सीमा में, तब भरत ने शत्रुघ्न से बोला कि आप इनको लेके आइए। और भरत एकाएक आगे निकल गए। और जैसे ही भरत अयोध्या के सामने आते हैं, अयोध्या के सामने पहुंचते हैं आठवें दिन के शुरू में, तो वो देखते हैं चारों तरफ कि कुछ अजीब टाइप का माहौल है अयोध्या में। सभी कौए, गधे और सियार रो रहे हैं। भरत को बहुत अजीब टाइप का लगा अयोध्या। उन्होंने अपने रथ रथ के सारथी से पूछा कि रथ ने रथ के सारथी ने एक्चुअली अयोध्या के एंट्रेंस के थोड़ा दूर रथ को रोक दिया। तो भरत ने उनसे पूछा कि क्यों आपने रोका है, क्या हम गलत जगह पहुंच गए? देखने से ऐसा नहीं लग रहा कि अयोध्या सिटी है। ये अयोध्या तो ऐसी नहीं थी जो मैंने छोड़ी थी, ये सिटी ऐसी लग रही है जैसे यहाँ पे भूत लोग रहते हों। इतना साइलेंस क्यों यहाँ पे है? अयोध्या के तो गेट हमेशा खुले रहते थे, बहुत बड़े बड़े लोग अयोध्या के गेट पे रहते थे, पूरी दुनिया से लोग आते थे। आज यहाँ पे क्या है? ऐसा लग रहा है जैसे सब कुछ विनाश हो चुका है। ऐसा लगता है कि यहाँ पे कोई सिटीजन रहता नहीं है। पूरा शहर मुझे जंगल के जैसा लग रहा है। अयोध्या का जो साउंड था, हमेशा कुछ गान बजता रहता था, ये सब कुछ चला गया है।
आ, और भरत ने बोला कि आप ध्यान से सुनिए, पक्षियों का गाना भी बंद हो चुका है और सब कुछ ख़त्म हो चुका है, पता नहीं क्या इस प्रकार से है। जब अयोध्या ये लोग पहुँचे, उनको बहुत डर हुआ कि अयोध्या में कुछ बहुत गलत हो चुका है। और जब ये लोग पहुँचे, गेट कीपर्स, गेट कीपर जो वैजयंत गेट पे जो गार्ड खड़े हुए थे, उन्होंने भरत को प्रणाम किया, परंतु अपनी आंखें भरत की आंखों से नहीं मिलाई, क्योंकि सभी दुखी थे। और भरत ने भी देखा कि उन सबकी झुकी हुई आंखों से आंसू लगातार गिर रहे हैं और कोई भरत को देख नहीं रहा है। रास्ते में जब लोग जा रहे, भरत जब जा रहे हैं रास्ते में, तो लोग उनको देख रहे हैं परंतु आंखें नहीं मिला रहे हैं, दूर चले जाते हैं। भरत भरत कुछ पूछना चाहते हैं तो कोई आंसर नहीं देता है। तो भरत को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है और तुरंत वो रथ से उतर के अपने राजा के महल की तरफ जाते हैं और वो चारों तरफ देखते जा रहे हैं। राजा के महल में जब वो जा रहे हैं तो भी उन्होंने देखा कि देखिए दर, दरवाज़ा, महल के दरवाजे में साफ़ सफाई नहीं है, गंदगी है, और महल में भी जो भी वहाँ पे लोग हैं वो बहुत अजीब टाइप से व्यवहार कर रहे हैं। पूरी सिटी में भी हर घर जो था वो अनक्लीन था, घर में कोई खुशी का माहौल नहीं था, कोई आ, कुछ लोग यहाँ वहाँ दिखाई दे रहे थे परंतु सभी लोग दुखी थे जो उसको देखते थे और फिर दूर चले जाते थे। मंदिरों में कोई पूजा नहीं चल रही थी, कोई विग्रह की पूजा नहीं हो रही थी, कोई व्यापार नहीं हो रहा था सिटी में, सब कुछ ऐसा लग रहा था कि बंद हो चुका है। उन्होंने राजा के महल में भी किसी को, राजा को नहीं पाया, तो वो फिर कैकेयी के महल में जाते हैं। और जैसे ही कैकेयी को पता चलता है कि भरत उनके महल के अंदर घुसने वाले हैं, कैकेयी एकदम उछल के, उनका जो आसन था, स्वर्ण आसन था, उस आसन से उछल के तुरंत गेट पे जाते हैं। और जब भरत सभी को दुखी देखते हैं परंतु कैकेयी को जो इस प्रकार से इतना खुश देखते हैं और कैकेयी को इतना खुश अवस्था में देखते हैं तो उनको सरप्राइज होता है। वो आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि पूरा अयोध्या तो ऐसा लग रहा है जैसे दुखी हो, कुछ बहुत गलत हुआ है, परंतु कैकेयी इतनी खुश कैसे हैं। कै भरत कैकेयी के पैर छूते हैं परंतु उनका मन जो था इन कंफ्यूजिंग विचारों में था। और कैकेयी भरत को अपने गले से लगाती हैं और उनके सिर को चूमते हैं और फिर बोलते हैं कि तुम मेरे पिता के घर से आए हो जो कि मेरे लिए स्वर्ग के समान है, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ जानने के लिए कि मेरे पिता और मेरे भाई क्या कर रहे हैं। मैं श्योर हूँ कि आप वहाँ, तुम्हारा वहाँ पे रुकना बहुत अच्छा रहा और तुम वहाँ पे, तुम वहाँ से कब छोड़ के यहाँ के लिए निकले, अभी तुम थके हुए होगे, मैं तुम्हारे रेस्ट और भोजन का प्रबंध करती हूँ। भरत ने उनको रोका उन्होंने बोला कि कैकई में सब कुछ अच्छा है, मामा जी और मामा मामा जी और नाना जी सभी अच्छे हैं, उन्होंने बहुत सारी गिफ्ट्स भेजी हैं जो कि शत्रुघ्न लेने, लेके आने वाला है। मैं आगे आगे आया ये समझने के लिए कि वशिष्ठ ने क्यों बुलाया, एकाएक अर्जेंट क्यों बुलाया। सबसे पहले मुझे बताइए कि अयोध्या में क्या गलत हुआ है। सिटी, अयोध्या सिटी इतनी ज़्यादा दुखी क्यों दिख रही है? हर व्यक्ति के आंखों में बहुत डर, डर दिखाई दे रहा है। राजा कहाँ हैं? राजा अपने महल में भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। और राजा के महल में जब मैं गया तो हर गार्ड और हर जो नौकर थे वो मुझे देखने से बच रहे थे। वो राजा यहाँ पे हैं या कौशल्या के महल में हैं, माता कौशल्या के महल में हूँ, मैं राजा को देखना चाहता हूँ और उनका आशीर्वाद लेना चाहता हूँ। इस प्रकार भरत ने जब पूछा और कैकई ने जो उत्तर दिया, उस उत्तर को सुन के भरत उसी समय बेहोश हो गए। कैकई का उत्तर इस तरह से है, ये श्लोक के रूप में है, या गति सर्वभूतानां ताम गतिम ते पिता गतः। इसका मतलब आपके पिता उसी जगह गए हैं जहाँ पे हर जीव एक दिन जाता है, मृत्यु के लोक में। इस प्रकार से कैकई ने शांति से बोला, कोई दुख भी उनके चेहरे पे नहीं दिखाई दिया। कैकई के ये शब्द जब भरत ने सुने तो भरत का ऐसा लगा जैसे किसी ने उनके हार्ट को ब्रेक कर दिया हो, और जैसे कोई साल का वृक्ष एकाएक वज्र वज्र के द्वारा, वज्र मतलब जब ऊपर से लाइटनिंग होती है, बिजली जब किसी पेड़ पे लगती है तो पेड़ गिर जाता है, उस प्रकार से भरत एकदम गिर गए ज़मीन पे और रोने लगे कि कितना ज़्यादा दुर्भाग्य है। और साथ साथ उनको और ज़्यादा आश्चर्य हो रहा था कि इतनी ज़्यादा दुख की खबर मेरी माँ इतनी शांति से कैसे बता सकती है, मेरी माँ के चेहरे पे कोई दुख नहीं दिखाई दे रहा है। और जब कैकई ने भरत को इस प्रकार से देखा तो ड्रामेटिकली कैकई बोलने लगी भरत से, एकदम कोल्डनेस से बोलने लगी कि बुद्धिमान लोग जो होते हैं उनको जो अन अवश्यम भावी है उसके लिए दुख नहीं करना चाहिए, इसलिए कोई दुख की आवश्यकता नहीं है कि जो हो गया उसके लिए कोई दुख की आवश्यकता नहीं है। शरीर तो पैदा होता है फिर मृत्यु होती है। तो आ, हमारे आंसू केवल तभी बहाने चाहिए जब उससे कुछ कुछ फ़ायदा हो। अभी मृत्यु से कोई मृत्यु तुम्हारे रोने से तुम्हारे पिता तो जीवन को वापस नहीं आएंगे, इसलिए रोने की ज़रूरत नहीं है, उठो। पर भरत ने आंसर दिया, भरत की आंखों से आंसू आ रहे थे। भरत ने बोला कि मैं तो सोच रहा था कि अर्जेंस अर्जेंसी थी भगवान मेरे भाई बड़े भाई राम के राज्याभिषेक के लिए, इसलिए वशिष्ठ मुनि ने मुझे बुलाया था और मैं आशा कर रहा था कि मेरे पिताजी मुझे उस न्यूज़ से सरप्राइज़ करेंगे, परंतु ये तो बहुत दुर्भाग्य की बात है कि मेरे पिता एक्चुअली कितने सौभाग्यशाली थे कि मृत्यु के समय राम उनके साथ में थे। जब उनने अंतिम सांस ली तो राम उनके साथ में थे और वो वास्तव उन्होंने मेरे भाई राम को मौका मिला अपने पिता का अंतिम संस्कार करने का। मेरे पिता का, मेरे पिता की मृत्यु के बाद, एक्चुअली पिता की मृत्यु के बाद घर का जो बड़ा बेटा है वो सभी को गाइड करता है और सभी को दिशा निर्देशन करता है। तो आज के बाद से मैं भगवान राम के हाथों में इंस्ट्रूमेंट के समान हूँ। I am the natural instruments in the hands of Ram. ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस भरत ने बोला। लक्ष्मण अपने आप को भगवान राम का सेवक बोलते थे, परंतु भगवान अपने आप को राम का इंस्ट्रूमेंट बोलते थे। तो सेवक के पास ये चॉइस होती है कि वो मास्टर की सेवा करे या नहीं करे, परंतु या नो सॉरी, लक्ष्मण अपने आप को राम का सर्वेंट बोलते हैं और भरत अपने आप को इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं। तो मास्टर की सेवा तो दोनों लोग, दोनों को करना है, सेवक को भी करना है, इंस्ट्रूमेंट को भी करना है, परंतु सेवक के पास ये, ये एक फ्रीडम, फ्रीडम या एक ऑप्शन होता है कि वो सोच सकते हैं कि किस प्रकार से सेवा करनी है, परंतु इंस्ट्रूमेंट इस प्रकार से नहीं सोच सकता। तो यहाँ पे इन्होंने बोला कि I am the instrument in the hands of Ram. Ram जिस प्रकार से चाहेंगे उस प्रकार से मुझे उपयोग करेंगे। तो सेवक तो सेवा का तरीका सोच सकता है, परंतु इंस्ट्रूमेंट नहीं सोच सकता, वो पूरी तरह से मास्टर के ऊपर ही डिपेंडेंट है। लक्ष्मण ने राम को बताया कि वो किस प्रकार से भगवान राम की सेवा करना चाहते हैं, परंतु भक्त ने, भरत ने राम के ऊपर ही अपने आप को डिपेंड किया कि राम जिस प्रकार से चाहेंगे मुझे उपयोग करेंगे। इस मूड को बोला जाता है परतंत्रियम। भरत के लिए भगवान राम की आज्ञा को मानना भगवान राम के साथ रहने से ज़्यादा में ज़्यादा अंतर नहीं था, क्योंकि उनको पता था भगवान राम की आज्ञा जो है वो भगवान राम जो इच्छा चाहते हैं मुझसे मैं वो पूरा करना चाहता हूँ। तो भरत ने परतंत्रियम, भगवान राम के इंस्ट्रूमेंट के जैसा व्यवहार किया। और शत्रुघ्न जो थे उन्होंने भागवत परतंत्रियम, भरत के ऊपर पूरी तरह से वो डिपेंडेंट थे, जो कि भगवान राम के बहुत बड़े भक्त थे। तो इस प्रकार से शत्रुघ्न ने भगवान राम की सेवा की भरत की सेवा करते हुए, और भरत ने राम की सेवा की राम के इंस्ट्रूमेंट बन के, और लक्ष्मण ने राम की सेवा की राम के सेवक बन के। तो भरत ने पूछा कि अभी मैं, अभी तो मैं राम के हाथ का इंस्ट्रूमेंट हूँ, परंतु माँ मुझे बताइए ऐसा क्या हुआ कि राजा एकाएक इस संसार से चले गए, क्या उनको कोई दुख था? क्योंकि जो महान व्यक्ति हैं वो तो अपने वर्ड्स ऑफ विजडम और निर्देशों के द्वारा जीवित रहते हैं। मुझे बताइए कि मेरे पिता का अंतिम निर्देश मेरे लिए क्या था, और ये भी बताइए कि मेरे पिता ने संसार छोड़ते समय अंतिम शब्द क्या बोले। इस प्रकार से भरत ने अपनी माँ से पूछा, और कैकेयी के रिप्लाई के साथ अभी रामायण का एक नया एपिसोड प्रारंभ होने वाला है। कैकेयी के रिप्लाई के साथ भरत, भरत की महानता को हम अगले कुछ दिन तक देखेंगे, किस प्रकार से भरत का चरित्र कितना महान है। तो कल से हम उसको स्टार्ट करेंगे। जगत गुरु Srila Prabhupad की जय।